नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने इनको ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो देखो। देसी देख, बगैर ब्रेक बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। पहले चरण को इलेक्शन चालू है चुको है और पब्लिक में जोश भरपूर है। जोश के साथ में बटन दबा रही है पब्लिक। बहुत बढ़िया तरीका से इलेक्शन चल रहा है और जो 11 जिले की पहले चरण की शुरुआत है वहां में बसपा को भी डंका बाज रहा है बिल्कुल बेहतरीन तरीका थे। और जो कि नई जोड़ी बनी है अखिलेश और जयंत की, वहां में भी टेंट लगना निश्चित है और बीजेपी को फूल मुश्किल ही खिल पावेगो। क्या करो बसपा सुप्रीमो ने और बहुजन समाज पार्टी ने, ये हम आपको बताएंगे। ये गौर से सुनने वाली बात है और समझने वाली बात है, ठीक है? आ जाओ। अखिलेश जयंत की जोड़ी को गठबंधन भी यही स्वार्थ पे बनो है कि बीजेपी के प्रति किसानन के या गुस्सा को कैसे अपने पक्ष में ज्यादा से ज्यादा बनाया जाए, क्योंकि मुस्लिम तो सपा को परंपरागत वोट बैंक रहो है उनके हिसाब से, लेकिन अखिलेश को पता है कि जाट वोटन के बगैर यहाँ की कोई भी सीट हासिल करना बेहद मुश्किल है। लिहाजा उन्होंने जाटन के बीच बरसन ते अपना प्रभाव रखने वाली आरएलडी के jayint bchodhary के साथ मिलकर बीजेपी के या मजबूत किले में सेंध लगाने की सियासी रणनीति को अंजाम दिया। वैसे यह जोड़ी की रणनीति कितनी कामयाब होगी ये तो फिलहाल कोई नहीं जाने, लेकिन मायावती ने वेस्ट यूपी की या सियासी फिल्म में एक बड़ा सस्पेंस ला दिया है, जाकू लेके दोनों युवा नेता परेशान और हैरान हैं। लेकिन मायावती के या फैसले ते बीजेपी या लैया खुश, खुशी मना रही है कि जो काम को चाह के भी ना कर सके वही काम मायावती कर दिखाया। लेकिन बीजेपी भी शायद भूल गई है कि वाह के भी पाम पे ही कुल्हाड़ी लग रही है। दरअसल BSP सुप्रीमो मायावती ने यह जोड़ी को खेल बिगाड़ने को काम कर दिया है। उन्होंने वेस्ट यूपी में अधिक यानी कि 44 यानी कि 31% मुस्लिम उम्मीदवार उतार के जो कार्ड खेलो है वाते मुस्लिम वोटन को विभाजन होनो तय है। और राजनीतिक विश्लेषक माने हैं कि या को फायदा बीजेपी अपने अपने लिए मानना ही है कि बीजेपी को फायदा होगा, लेकिन बहुजन समाज पार्टी को यहाँ में दमदार तरीका से फायदा होने वाला है। हालांकि सपा रालोद गठबंधन ने भी चौंतीस मुस्लिमन को टिकट बांटे हैं, वही तरह कांग्रेस ने भी यह इलाके में चौंतीस मुस्लिम मैदान में उतारे हैं, लेकिन बीजेपी का ही मुस्लिम प्रत्याशी को टिकट नहीं दियो। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि जाटलैंड में अट्ठाईस ऐसी सीट हैं जहां सपा, बसपा और कांग्रेस के मुस्लिम उम्मीदवार आमने सामने चुनाव लड़ रहे हैं। अब जाहिर है या तो इन सीटन पर मुस्लिम वोटरन को बंटवारा होना निश्चित है और यही बीजेपी के लिए खुश होने की वजह है। बीजेपी खुश होने के नहीं है, कोई बुराई ना, लेकिन वागे नहीं है कोई समीकरण पश्चिम यूपी में बनता हुआ दिखाई दे नहीं रहा। ऐसे ऐसे यादें भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि जिन सीटन पर अखिलेश जयंत की जोड़ी ने मुस्लिमन को टिकट नहीं दियो है, वहाँ bsp ने खास तौर पर मुसलमान उम्मीदवारन को मैदान में लाके सारा समीकरण बदल दियो है। हालांकि कछु सीटन पर कांग्रेस ने भी कमोबेश गई रणनीति अपनाई है। या लैया बड़ो सवाल ये है कि या जोड़ी को लखनऊ पहुंचने ते रोकने के नैया मायावती स्पीड ब्रेकर लगाने में कामयाब होंगी और बहुजन समाज पार्टी को बहुत ही मजबूती के साथ आगे बढ़ाने के नैया एक दमदारी शुरुआत है। दरअसल में है क्या, बीजेपी को वोट बैंक खिसक रो है किसान आंदोलन और जाट वोटर की वजह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और जाट भी अच्छी खासी तादाद में है और मुस्लिम भी अच्छी खासी तादाद में है। यही वजह से अखिलेश यादव ने और आरएलडी ने आपस में गठबंधन करो कि उन्हें मुस्लिम और जाट वोटर को फायदा है जाओ, लेकिन बसपा सुप्रीमो ने बीच में आगे यह हिसाब से टिकट वितरण करे हैं मुस्लिमन के कि उनमें ध्रुवीकरण होना बिल्कुल निश्चित और लाजमी है। या को फायदा बहुजन समाज पार्टी को बिल्कुल मिलता हुआ दिखाई दे रहा। जब शुरुआत ऐसी होगी मजबूती के साथ, दमदारी के साथ, तो निश्चित सी बात है कि आने वाले जो और चरण हैं उनमें भी यहाँ को प्रभाव जरूर पड़ना लाजमी है। अब आगे आगे देखेंगे होगो क्या, दमदारी के साथ शुरुआत हुई है तो अंजाम तो बढ़िया ही होगो। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो ठोक दो। नई वीडियो में बहुत जल्दी फिर दोबारा मुलाकात करेंगे, ठीक है। देसी देख, बगैर ब्रेक, बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।